CAA को लेकर एक तरफ तो सड़क पर लगातार विरोध के जो सुर है, संग्राम मचा हुआ है, तो वहीं दूसरी तरफ सियासी घमासान भी थमने का नाम नहीं ले रहा। एक तरफ तो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने कहा है कि कोई भी राज्य CAA लागू करने से मना नहीं कर सकता है, इसे लागू करने से इनकार करना असंवैधानिक होगा। तो वहीं कांग्रेस के सलमान खुर्शीद ने संसद से पारित इस कानून को मानने से इनकार करना कठिन बताया है। जाहिर है उन्होंने अपने कपिल सिब्बल के बयान पर मुहर लगाते हुए कहा कि CAA की संवैधानिक स्थिति संदेहास्पद है।
इस समय केरला की सरकार या पंजाब की सरकार या कोई और सरकार ये कहती है कि ये कानून अवैध है, इसको हम लागू नहीं करेंगे, तो वो आ, मान के चलना चाहिए कि उनका ये कहना आ, वैसे ही है जैसे आ, केंद्र सरकार का ये कहना है कि ये वैध है। इसलिए क्योंकि अब तो सब कुछ सुप्रीम कोर्ट के सामने है, तो कपिल जी ने जो भी कहा होगा इस संदर्भ में कहा होगा कि आज हमारी हमारी है, हमारी उम्मीद क्या है, हम आशा क्या करते हैं सुप्रीम कोर्ट से, और अंततः जो भी होगा वो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद ही होगा।
Practically, whether that's possible or not, I'm not too sure.
Okay, it's a gray area now.
Uh, it's a gray area. But constitutionally, mm-hmm. it will be difficult for any state government to say that I will not follow a law passed by parliament.